दोस्तों हम जीवन में कई लोगों से मिलते हैं और उन में से कई लोगों को अपनी जिन्दगी का एक एहम हिस्सा बना लेते हैं जिनके साथ हम अपने जीवन के सुख दुख साजा करते हैं लेकिन इनी लोगों में से कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ हमें दुख और दर्द के सिवा कुछ नहीं देते हैं और हम ऐसे लोगों पर भरोसा करके अपने जीवन को दुख के सागर में डुबो देते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आचारे चाड़क्य का एक बेद ही महदुपूर विचार साजा करेंगे जिससे आपको पता चल सेके कि ऐसे लोगों के साथ क्या करना चाहिए आचारे चाड़क्य की नीदियां और विचार भले ही आपको थोड़े कठोर लगे लेकिन ये कठोरता ही जीवन की सच्चाई है हम लोग भागदोर भरी जिन्दगी में इन विचारों को भले ही नजरनदास कर दें लेकिन ये विचार जीवन की हर कसौटी पर आपकी मदद करेंगे आचारे चाड़क्य के इन ही विचारों में से आज हम एक बेहद ही खुबसूरत विचार का विशलेशन करेंगे आज कमचार उन लोगों के बारे में हैं जो आपकी आखों में आशू छोड़ जाते हैं आचारे चाड़क के कहते हैं बार बार आशू साफ करने की बचाए अपनी जिन्दगी से उसको ही साफ कर दो जिसकी वजह से आपकी आखों में आशू आते हैं आचारे चाड़की के इस कधन का अर्थ है कि जो व्यक्ति आपके आशों की वजह पता है उन्हें अपने जिन्दगी से दूर करने में ही भलाई है ऐसा इसलिए क्योंकि जो लोग आपके अपने होंगे वो आपके दिल को कभी चोट नहीं पहुँचाएंगे दिल को जब भी चोट लगती है तो उसका दर्द आशों के जरीएं आखों से बहता है असल जिन्दगी में आपका आमना सामना कई तरह के लोगों से होता है कुछ लोग आपके जस्बातों को एहमियत देते हैं तो कुछ लोग उन जस्बातों की बिलकुल भी गदर नहीं करते हैं जो लोग आपके जस्बातों की गदर करते हैं वो आपको कोई भी तकलीफ नहीं देते हाला कि कई बार ऐसा होता है कि आप सामने वाले पर आँख बंद करके भरोसा करते हैं लेकिन वो बार बार आपको आसुओं के उस सागर में डुबो जाता है, जिससे आपका अपने आपको समभालना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में उस व्यक्ति पर भरोसा करके बार बार खुद को तकलीफ देने से अच्छा है कि आप उस व्यक्ति से किनारा कर ले। ऐसा करके ही आप अपने आपको खुश रख पाएंगे। बार बार आसुओं को पोच कर आगे बढ़ना और फिर उसी तकलीफ से गुजरने से अच्छा है कि आप उस व्यक्ति से अपने सारे रिष्टे खत्म कर ले। इस तरह का व्यक्ति आपको सिवाए आसुओं के और साथ ही ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें। जिससे कि हमारी आने वाले वीडियो आपसे मिसना है। धन्यवाद।